नमस्कार मित्रों, kanad academy चैनल में आपका पुनः हार्दिक स्वागत है। मित्रों, पूर्व वर्ष के दर्शन से संबंधित आपके जो भी 2009 से 2022 तक के प्रश्न हैं उन सब पर हमारी चर्चा चल रही है। उसमें काफ़ी सारे विषयों को हमने पूरा कर लिया है, सांख्य के, वेदांत के, न्याय के आदि आदि। जो अवशिष्ट विषय हैं उनको हम आज पूरा करेंगे। तो आज हम ब्रह्मसूत्र और न्याय सिद्धांत मुक्तावली, इन दोनों में पूर्व वर्ष के जो जो भी प्रश्न आए हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। और ये दोनों विषय ऐसे हैं जिनको विद्यार्थी साधारणतया नहीं पढ़ते, छोड़ देते हैं, तो उनको छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। यद्यपि ये कठिन ग्रंथ, लेकिन जिस प्रकार से आप इनको अध्ययन का पार्ट मैं आपको बताऊंगा उस तरह से अगर आप तैयार करते हो तो बहुत थोड़ा विषय करके ही आप इनको तैयार कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा पढ़ने की अपेक्षा नहीं है। तो प्रश्नों के माध्यम से देखिए क्या क्या विषय, तो जो इसके साथ में पढ़ने का विषय होगा वो भी मैं आपको बताता रहूँगा। तो आप देखेंगे ब्रह्मसूत्र के जो विषय हैं आपके वो 2015 से स्टार्ट होता है आपका प्रश्न आपका अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, ये आपका ब्रह्मसूत्र का पहला सूत्र है। उसमें अथ शब्द का अर्थ पूछा है, अथ शब्द कस्मिन् अर्थे अस्ति, अथ शब्द का अर्थ क्या है। तो अथ शब्द के अमर कोश में कई सारे अर्थ बताए जाते हैं आपके, अधिकार अर्थ भी है, आनंतरी अर्थ भी है, आदि आदि। तो वहाँ पर आनंतर्यार्थ ही हैं। आचार्य शंकर कहते हैं अथ शब्द आनंतर्यार्थ, अधिकारार्थ या मंगलार्थ नहीं है। दो पार्ट का वहाँ पे खंडन किया है कि अधिकारार्थ नहीं है और मंगलार्थ नहीं है, ठीक है, मंगलार्थ नहीं है। तो पूछ सकते हैं कि किन किन अर्थों का खंडन किया वहाँ पे, एक अधिकार और मंगल का खंडन करके स्वीकार्यता किसकी, अनंतर, अनंतर मतलब पश्चात, इसके पश्चात। वहाँ पे अतः अर्थ हेतु अर्थ में किया गया है। और ब्रह्म जिज्ञासा में ब्रह्मणः जिज्ञासा ऐसे षष्ठी तत्पुरुष समास है, और ब्राह्मण में जो षष्ठी हुई कर्मणि षष्ठी, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, आगे कभी आ सकता है। अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा इत्यत्र ब्रह्मण इत्यस्मिन् पदे षष्ठी कस्याम, षष्ठी किस्म हुई है, कर्मणि षष्ठी हुई है। अगला देखिए ब्रह्मसूत्रस्य रचयिता को अस्ति, ये सिंपल आपका, हाँ, महर्षि बादरायण है आपके, शंकराचार्य नहीं करना है, शंकराचार्य ने ब्रह्मसूत्र लिखा नहीं है, ब्रह्मसूत्र पे शारीरिक भाष्य कमेंट्री लिखी है, तो बस वही थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता था विद्यार्थी को। ब्रह्मसूत्र जिसको वेदांत दर्शन भी कहा जाता है उसके जो रचयिता है आपके महर्षि बादरायण। इसको उत्तर मीमांसा कहा जाता है। मीमांसा के दो पार्ट करते हैं हम, एक उत्तर मीमांसा होता है, एक पूर्व मीमांसा। तो पूर्व मीमांसा को सामान्यतया मीमांसा बोल देते हैं और उत्तर मीमांसा को हम कहते हैं आपका वेदांत दर्शन, जिसमें चार अध्याय आपके हैं।
शारीरक भाष्यम इति नाम्ना प्रसिद्धम भाष्यम कम ग्रंथम अधिकृत्य वर्तते। अभी मैंने बताया था शारीरक भाष्य जो आपका ब्रह्मसूत्र का है। इसमें अलग अलग मत हैं आपके ना वेदांत के, अद्वैत है, द्वैताद्वैत, शुद्धाद्वैत, विशिष्टाद्वैत, उनके अलग अलग आचार्य और उन आचार्यों के द्वारा कौन कौन से आपके भाष्य किए गए हैं, वो सब इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी परीक्षाओं में आते रहता है, याद रखिएगा, ठीक है। फिर जनवरी सत्रह में आपका शास्त्र योनित्वात् इत्यस्मिन् सूत्रे योनि इत्यस्य शब्दस्य को अर्थः, योनि शब्द का अर्थ क्या है? तो आप ये कहते हैं कि जो भी महतः ऋग्वेद आदि शास्त्र, ये जो महान ऋग्वेद इत्यादि शास्त्र हैं, मतलब ऋग्वेद, अथर्वेद, सामवेद आदि जो भी हैं, उनका योनि मतलब कारण, उनका जो कारण क्या है, ब्रह्म है। तो योनि शब्द का अर्थ क्या पे कारण किया जाता है। अब आगे ये भी पूछ सकते हैं कि शास्त्र की योनि किसको स्वीकार किया गया, ब्रह्म को। ब्रह्म ही उनका उत्पत्ति स्थान है, ब्रह्म से ही उन सब शास्त्रों की उत्पत्ति आपकी हुई है। उसमें कई सारे वेद इत्यादि के प्रमाण भी आप दिए हैं। निश्वसितम ऋग्वेद ऐसा बृहदारण्य को उपनिषद का दिया है आपका, अस्यो महतः भूतस्य निश्वसितम ऋग्वेदः, कि उस महान परमात्मा से ही ऋग्वेद इत्यादि का निश्वसन हुआ। तो जो जो भी वेदों के प्रमाण दिए गए हैं आपके तत्त सूत्रों में, उनको भी रखिएगा, क्योंकि वे पंक्तियां भी आपकी आ जाती हैं। नवंबर सत्रह का देखिए, ईक्षतेर्ना शब्दम इत्यस्मिन् सूत्रे निम्नलिखितेषु शांकर भाष्यानुसारं किं मतम निरस्यते। ईक्षतेर्ना शब्दम में शांकर भाष्य किसका खंडन करते हैं आपका, तो प्रधानम जगतः कारणम। तो सांख्य का जो सिद्धांत है, ये भी सिक्स का सिद्धांत है, अचेतनम प्रधानम जगतः कारणम, अचेतन जो प्रधान जगत का कारण है, ये सांख्य का सिद्धांत है। और उस सांख्य के सिद्धांत का आचार्य शंकर वहां खंडन करते हैं कि वो ठीक नहीं है, वो अशब्द है, मतलब वो कथनीय नहीं है। और किस हेतु से है, ईक्षते है, ईक्षण क्रिया। हाँ, अलग अलग उपनिषदों में बात है, सैनो ईक्षत लोकानुसृज, उसने ईक्षण किया कि मैं लोकों का सृजन करूं, और स असृजता, उसने लोकों का सृजन कर दिया। इस ईक्षण क्रिया, और ईक्षण क्रिया किसमें होती है, चेतन में होती है, अच जड़ में तो नहीं होती, अचेतन में तो नहीं होती। तो इस ईक्षते हेतु के कारण से सांख्य के द्वारा स्वीकृत जो सिद्धांत की अचेतनम प्रधानम जगतः कारणम, वो सही नहीं है, वो अशब्द है। इस प्रकार से वहां पे खंडन आपका किया है। आगे आपका तद ब्रह्म सर्वज्ञम सर्वशक्ति जगत उत्पत्ति स्थिति लय कारणम इत्यवबोध शांकर भाष्यानुसारम कस्मात् भवति। ये जो आपका बोध है, ये शांकर भाष्य के अनुसार किससे होता है कि वो जो ब्रह्म है वो सर्वज्ञ है, वो सभी शक्ति की, जगत की उत्पत्ति का, स्थिति का और लय का कारण है। तो ये आपका किससे होता है?
कारण कार्य भावात, तो कारण और कार्य भाव से, क्योंकि ये जितनी भी उत्पत्ति हो रही है कार्य है और ब्रह्म उनका कारण है, तो इस कारण कार्य भाव के कारण से ही उस ब्रह्म को इस जगत की उत्पत्ति, स्थिति और लय का कारण बताया। तो कारण शब्द आया भी है, सामान्य ही प्रश्न था। जन्माद्यस्य यतः इत्यस्मिन् सूत्रे यतः पदेन किम अभिधीयते, कि जन्माद्यस्य यतः में जन्म, हाँ, कि जन्म है, आपकी स्थिति है और मृत्यु है इत्यादि इत्यादि किससे होते हैं आपके यतः। तो यतः के द्वारा किसको कहा जा रहा? ब्रह्मणः। कि जो भी उत्पत्ति आपकी वेदांत सूत्र में कही जाती है वो आचार्य शंकर के अनुसार किसके द्वारा होती? ब्रह्म के द्वारा। तो वहाँ पे कहते हैं कि जन्मनः आद आदि ही, जन्म क्या है आपका? आदि है। तो आदि के द्वारा फिर क्या क्या ले लेंगे आपका? जन्म आ जाएगा, फिर स्थिति आ जाएगी, फिर आपका लय आ जाएगा। वहाँ पे आपका प्रमाण भी दिया, यतो वै इमानि भूतानि जायन्ति जातानि ये न जीवन्ति इत्यादि करके उपनिषद का प्रमाण दिया है कि पहले जन्म होता है, जन्म के बाद में आपकी जीवन होता है, मतलब स्थिति रहती है, उनके बाद लय होता है, इस प्रकार का क्रम वहाँ पे दिया है। और ये भी ध्यान रखना, जन्माद्यस्य में वहाँ पे बहुव्रीहि समास रखा है और बहुव्रीहि के भी दो भेद होते हैं, तद्गुण संविज्ञान अतद्गुण संविज्ञान। तो वहाँ पे तद्गुण संविज्ञान बहुव्रीहि स्वीकार किया है इत्यादि कुछ एक्स्ट्रा पार्ट था जो मैंने आपको बताया। तो यहाँ पे प्रश्न था यतः के संदर्भ में कि यतः पद किसके द्वारा कहा जाता है, किसके कारण से जन्म होता है, किसके कारण से जीवन बना रहता है और किसमें हम लीन हो जाते हैं, तो ब्रह्मणः, ब्रह्म का पार्ट आपका वहां पे स्वीकार किया है। स्थूलोहम कृशोहम इत्यत्र शांकर भाष्यानुसारं भवति, ये किसके बारे में कहा गया शांकर भाष्य में? अध्यास के बारे में। वहां पर अध्यास की विस्तृत व्याख्या की गई है। अध्यास है आपका अतस्मिन तद्बुद्धि अध्यासः, जो वस्तु वो नहीं है, वहां पर परिभाषा क्या करते हैं, अतस्मिन तद्बुद्धि ही, जो वो नहीं है उसमें वैसी बुद्धि रखना, ये आपका अध्यास है, या अतस्मिन तद्भावः। वहाँ पर अध्यास की कई परिभाषाएं अन्य अन्य आचार्यों को भी प्रस्तुत की है, वो आपको क्लास में कराई ही थी मैंने, यहाँ पे उतना विस्तार तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन आचार्य शंकर ने जो परिभाषा दी अध्यास की वो मैंने आपको रखी, अतस्मिन तद्बुद्धि, कि जो जैसे रस्सी है उस रस्सी सांप नहीं है, लेकिन उस असर्पभूत रस्सी में सर्प का जो आरोप किया जा रहा उसको अध्यास कहेंगे, जो कि वेदांत दर्शन में, जो वेदांत सार के अंदर इसको अध्यारोप भी कहा जाता है। उसी अध्यारोप को आचार्य शंकर क्या बोलते हैं आपका अध्यास कहते हैं, अध्यास। तो यही है अध्यास, मतलब है जो वस्तु वो नहीं उसमें वैसा आरोप करना। स्थूलो अहम, अहम के द्वारा बोध्य क्या है? आत्मा। और स्थूल धर्म किसका है? शरीर का है। लेकिन दोनों में हमने क्या कर दिया? तादात्म्य कर दिया। ये तादात्म्य ही आपका अध्यास है। ऐसे कृशोहम, ऐसे मूकोहम, बधिरोहम इत्यादि पाठ है। या फिर अंतःकरण के वहां पे बता रखे हैं कि आपका संकल्प है, विचिकित्सा है, अध्यवसाय इत्यादि, ये जितने भी पार्ट हैं ये अलग अलग प्रकार के अंतःकरणों के हैं, लेकिन हम अध्यास के कारण से वो किसके स्वीकार करते हैं कि मैं निश्चय करता हूँ। निश्चय तो बुद्धि करती है, मैं थोड़ी करता हूँ। मैं संकल्प विकल्प करता हूँ, संकल्प विकल्प तो मन करता है, मैं तो नहीं करता। मैं विचिकित्सा करता हूँ, विचिकित्सा तो चित्त करता है, मैं तो नहीं करता। इस प्रकार का जो पार्ट है आपका ये अध्यास कहलाएगा। मोस्ट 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 इंपोर्टेंट है। दिसंबर 2020 के भी कुछ प्रश्न हैं आपके। ब्रह्मसूत्र शांकर भाष्यानुसारम ब्रह्मणः अस्तित्व प्रसिद्धि ही कस्मात् जायते। कि ब्रह्म के अस्तित्व का पार्ट है कि ब्रह्म है या नहीं है, उसके अस्तित्व की प्रसिद्धि किससे है? तो वहां पे दो हेतु आपके यहाँ पे दिए हुए हैं। बृहते है धातोः अनुगमात, बृहते धातु का बृंह वृद्धौ धातु आपकी उस पार्ट से, वो सर्वस्य आत्मत्वात्, वो सबका आत्मभूत है, सबका कारणभूत है। इन इन दो आधारों पे देखो प्रश्न थोड़ा कठिन था लेकिन ऑप्शन इजी है। पंच प्रयाज है, प्रकृति याग है, तो मीमांसा का विषय है। हाँ, आपके इसके अंदर तो मीमांसा का पार्ट कुछ है ही नहीं। यहाँ पे तो आत्मा वाला पार्ट है या ब्रह्म की बृह धातु को लेके यहाँ पे लिखा गया है, इसी से आपके ब्रह्म के अस्तित्व की प्रसिद्धि आपकी हो जाती है। तो ए और डी ऑप्शन बनेगा आपको फोर्थ। दिसंबर 22 का देखिएगा, यतो वा इमानि भूतानि जायन्ते, अभी मैंने बताया था। इत्ययं श्रुति विषय वाक्यमस्ति, किसका वाक्य है आपका? तो आपका ये है जन्माद्यस्य, जन्माद्य अधिकरणस्य, जन्माद्यस्य यतः जो आपका आया था कि जन्म आदि जो पार्ट हैं उस ब्रह्म से होते हैं, उसी अधिकरण में आपका ये उपनिषद का प्रमाण वहां पर प्रस्तुत किया गया था, तैत्तिरीय उपनिषद का था ये। बस इतना ही प्रश्न था, बिल्कुल सामान्य सा पार्ट है। तो ये आपका पूरा हो गया। अब देखिए आपका इसका न्याय सिद्धांत मुक्तावली का पार्ट। न्याय सिद्ध मुक्त न्याय सिद्धांत मुक्तावली में भी कुछ प्रश्न आपके आए हैं और 2016 से स्टार्ट हुए आपके। तो न्याय सिद्धांत मुक्तावल्याम साध्य शून्यो यत्र पक्षः तो असौ कः उदाहरितः, कि साध्य शून्य यत्र पक्ष होता है ये किसके बारे में कहा गया है। तो हमें पता है कि न्याय सिद्धांत मुक्तावली काफ़ी कठिन ग्रंथ है विश्वनाथ पंचानन का, और नव्य न्याय का एक प्रामाणिक ग्रंथ माना जाता है, कठिन भी है प्रामाणिक भी है। और इसमें आपके सिलेबस में अनुमान खंड लगा है, ज़्यादा बड़ा पार्ट नहीं अनुमान खंड, लेकिन हमें पता है कि अनुमान खंड में कुछ बारह कारिकाएं हैं और उन कारिकाओं की विश्वनाथ ने व्याख्याएं भी की है, इस कारण से थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो आप देखेंगे कारिकाओं से तो प्रश्न आते ही आते हैं, कभी-कभी उनकी जो वृत्ति है उनकी विश्वनाथ की, उन वृत्तियों की पंक्तियां भी आपकी आ जाती है। तो ये तो कारिका से ही डायरेक्ट प्रश्न था आपका। वहाँ पर आपके क्या क्या विषय आएंगे, व्याप्ति की परिभाषा आपकी की हुई है वहाँ पे, एक तो पार्ट ये हो गया व्याप्ति वाला।
वहाँ पे फिर पक्ष आदि की परिभाषा की हुई है, फिर आपके हेत्वाभास का प्रकरण आता है। ये कुछ कुछ विशिष्ट प्रकरण आपके जो वहाँ पर आपके आते हैं। तो यहाँ पर ये पूछा गया आपका, ये उसके अंतर्गत आता है हेत्वाभास के अंतर्गत। और वहाँ पे हेत्वाभास भी जो तर्क संग्रह हमने पढ़े थे, पांच हेत्वाभास वही है आपके अनैकांतिक इत्यादि करके, और उन पांच हेत्वाभासों के अंतर्गत भेद प्रभेद भी लगभग समान ही है। अनैकांतिक के तीन, साधारण असाधारण अनुपसंहारी आदि, असिद्ध के भी तीन हैं, वो सब पार्ट आपका सेम है, थोड़ी परिभाषाएं अलग हैं, उन परिभाषाओं को आप ध्यान रख सकते हैं। प्रश्नों में जितना आएगा उतना मैं बताता रहूँगा, बाकी आप अपने आप भी देख सकते हैं। क्लास में मैंने सारे कराई दिए थे, नोट्स भी आपके दिए थे बना के। तो साध्य शून्य यत्र पक्ष, तो ये बाधित आपका जो हेत्वाभास है उसके बारे में कहा गया है। बाधित का हमें पता था कि जहाँ पर दूसरे प्रमाणों के द्वारा आपका विषय बाधित हो जाता है, तो वही भाव यहाँ पे कहा साध्य शून्य यत्र पक्ष है, कि जो पक्ष है आपका, जैसे अग्नि अनुष्ण, ऐसा पाठ प्रसिद्ध है आपका इस उदाहरण के रूप में। यहाँ पे तो अलग है उदाहरण जो दिया गया है नीलादित करके ना, लेकिन यहाँ पे आ, समझ की दृष्टि से हम देखें तो क्या अर्थ होगा आपका कि जहाँ पर पक्ष साध्य से शून्य है, जैसे अग्नि ही अनुष्ण, अनुष्णत्व आपका साध्य है, पक्ष आपका है अग्नि, तो अग्नि के अंदर अनुष्णत्व शून्य है, मतलब वहां पे उष्णत्व रहता है, अनुष्णत्व तो नहीं रहता। तो जहां पे पक्ष साध्य शून्य होता है उसको बाधित हेत्वाभास कहा जाता है। ठीक है जी, ध्यान रखिएगा। अगला आपका अनुमिति प्रतिबंधक यथार्थ ज्ञान विषयत्वम इति कस्य लक्षणम। तो आप देखेंगे वहां पे हेत्वाभास की परिभाषा की जाती है, तो उसमें ही आता है अनुमिति का जो प्रतिबंधक है। अनुमिति मतलब अनुमान प्रमाण से जो ज्ञान प्राप्त किया जाता है उसको अनुमिति ज्ञान कहा जाता है। उस अनुमति ज्ञान का जो प्रतिबंधक है, जो ऐसा, उसको क्या बोलते हैं आपका हेत्वाभास कहते हैं। तो ये आपका हेत्वाभास का आपका लक्षण है। ऐसी डायरेक्ट पंक्ति तो मुझे नहीं मिली है, हेत्वाभास की जो पंक्ति है वो अलग है, आएगी आगे तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अभी दिए गए जो आपके ऑप्शंस हैं उनके आधार पे तो यही मुझे लगता है कि हेत्वाभास के ही संदर्भ में ये होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी कुछ विषय आपका मैच होता है कि अनुमिति ज्ञान का जो प्रतिबंधक है उसका बाधक है, अनुमिति ज्ञान का गलत ज्ञान कराता है आपका, उसको हम ये कहेंगे। अगला आता आपका सिसाधैषया शून्या सिद्धि यत्र न तिष्ठति सकमुच्यते, कि साधयितुमिच्छा सिसाधैषा, आपका ये भी कारिका से दिया है, साधित करने की जो इच्छा है उसको हम क्या बोलते हैं सिसाधैषा, तया सिसाधैषया, कि साधित करने की इच्छा से शून्य जो सिद्धि यहाँ पर रहती है उसको क्या कहा जाता है, तो कहा जाता है पक्ष। ये पक्ष की डेफिनेशन है। पक्ष की दो परिभाषाएं हैं, एक तो ये आई गई, एक परिभाषा और आएगी आगे, वो भी आपको बता दूंगा कि जैसे तीन पार्ट होते हैं, पक्ष, सपक्ष और विपक्ष।
तो सपक्ष तो क्या है, जहां पर सिद्धि शून्य नहीं, जहां पर है वो वो पार्ट है आपका, जहां पे साध्य सिद्ध है आपका, वो सपक्ष बोलते हैं। विपक्ष में क्या होता है आपका, जहां पर होता ही नहीं है। लेकिन पक्ष क्या है, संदिग्ध साध्यवान पक्ष, कि जहां पर हम कुछ साधित करना चाहते हैं, जैसे पर्वतो वह्निमान धूमवत्वात्, हम पर्वत में क्या सिद्ध करना चाहते हैं, वह्निमत्व को, अग्नि को सिद्ध करना चाहते हैं। तो अग्नि क्या है, पर्वत पर साधयितुम इच्छा, सिसाधयिषा, और वहां पर वो अभी सिद्ध नहीं है, उसकी सिद्धि कैसी वहां पर शून्य है, अभी अभी हुई नहीं है, जिसको अभी आगे सिद्ध करना है, इस प्रकार का जो पार्ट है आपका उसको पक्ष कहा जाता है। पंक्ति याद रखिएगा, सिसाधयिषया शून्या सिद्धि यत्र न तिष्ठति स किमुच्यते सपक्षः। फिर न्याय सिद्धांत दृशा व्याप्ति ही का, न्याय सिद्धांत की दृष्टि से व्याप्ति क्या है, वहां पर भी व्याप्ति के दो आपके लक्षण किए गए हैं। एक लक्षण आपका साध्यवत अन्यस्मिन असंबंधः, असंबंधः, तो साध्य आपका अग्नि हो गई, साध्यवत मतलब साध्य जहां पर वर्तमान है आपका वो पक्ष हो गया, उस पक्ष से अन्य क्या हो गया आपका विपक्ष हो गया, उस विपक्ष में उस साध्य का संबंध न होना, तो पाठ हुआ कि साध्य में होना लेकिन साध्य के जो विपक्ष है उसमें न होना, इसी को कहा जाता है व्याप्ति। अर्थ तो नहीं आता आपका, पंक्ति पंक्ति आती, थोड़ा सा मैंने आपको संक्षेप में समझाने का प्रयास किया। साध्यवत अन्यस्मिन असंबंधः। आगे आपका न्याय सिद्धांत मुक्तावली रीत्या अनुमितौ व्याप्ति ज्ञानम किम भवति, अनुमिति में व्याप्ति ज्ञान क्या होता है, करणम। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है ये भी। शुरुआत में कहते परामर्श व्यापारः व्याप्तिधीः करणम, कि जो परामर्श है वो व्यापार है, तज्जन्यत्वे सति तज्जन्य जनकम व्यापारः, ये परिभाषा भी आपकी आएगी, हम पढ़ चुके तर्क संग्रह में ही आपकी। और व्याप्ति ज्ञान क्या है, उस अनुमिति ज्ञान का करण स्वीकार किया जाता है। अन्य स्थानों पर लिंग परामर्श को करण स्वीकार करते हैं तर्क संग्रह इत्यादि में, लेकिन यहाँ पे यूनिक है, उसका खंडन करते हैं लिंग आदि का। व्याप्ति ज्ञान को करण माना है कि अनुमिति ज्ञान में या अनुमिति जो आपका ज्ञान हो रहा उसका करण क्या है, व्याप्तिधि या व्याप्ति ज्ञान। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर दिसंबर अठारह में आपका साध्य शून्य पक्ष है, ये आपका अभी आया था आपका साध्य शून्य जो पक्ष है, मुक्तावल्याम कह उदाहरितः, आपका किसको उदाहरित किया गया है, रिपीट है क्वेश्चन आपका। तो बाधा, बाधित जो हेत्वाभास है उसको ही साध्य शून्य पक्ष आपका मुक्तावली में कहा है। फिर न्याय सिद्धांत मुक्तावली दिशा व्याप्ते है लक्षणमस्ति। देखो यहाँ पर व्याप्ति के दोनों लक्षण दिए हैं। साध्यवत अन्यस्मिन संबंध, ये पहले आया ही था। एक और है आपका वहां पे हेतुमन्निष्ठ विरहा प्रतियोगिना साध्येन हेतोः एकाधिकरण्यम, कि साध्य के साथ में हेतु का, साध्य मतलब होगी अग्नि, और हेतु मतलब उस उदाहरण के अंदर आपका हो गया धूम। इन दोनों का जो सामानाधिकरण्य है उसको बोलते हैं हम आपका आ, ये व्याप्ति। और वहां पर ये बोलते हैं यत्र यत्र धूम है तत्र तत्र अग्नि, वहां पर भी हम साध्य और हेतु का ही एकाधिकरण्य एकाधिकरण्य करते हैं, समानाधिकरण्य करते हैं। लेकिन यहाँ पे अग्नि साध्य को विशेषित किया, हेतुमन निष्ठ, हेतु जहां पर रहता है उसको हेतुमन कहेंगे। उस हेतुमत निष्ठ से विरह का जो अप्रतियोगी मतलब हेतुमत, ऐसे साध्य के साथ में हेतु का जो एकाधिकरण्य है वो आपका व्याप्ति कहलाएगा। थोड़ा सा कठिन विषय है लेकिन दोनों बस याद कर लीजिए। एक तो हो गया आपकी ये परिभाषा साध्यवत अन्यस्मिन असंबंध, और एक दूसरा हो गया आपका ये सहेतुमन निष्ठ विरह अप्रतियोगिना साध्येन हेतो एकाधिकरण्यम। तो आपका ए और सी ऑप्शन आपका बनेगा, ए और सी, ये हो गया। ये आगे का जो पार्ट है ना, व्याप्यस्य पक्ष वृत्तित्व धी, व्याप्य का पक्ष में रहना, व्याप्यस्य ये आपकी परामर्श की परिभाषा है। कभी अगर पूछे कि व्याप्यस्य पक्ष वृत्तित्व धी क्या होता है, व्याप्य का पक्ष में वर्तमान होना, व्याप्य मतलब धूम, धुएं का पक्ष में होना, उसको परामर्श कहा जाता है। परामर्श की परिभाषा है वहां पे। उसी साधैषा विरह विशिष्ट सिद्ध भाव, ये पक्ष की दूसरी परिभाषा है। एक परिभाषा पक्ष की हम ऊपर देख चुके हैं कि दूसरी परिभाषा है, ये भी आपकी परीक्षा में आती रहती है, इसको ध्यान रखिएगा। दिसंबर 22 का पक्षतायाः लक्षणमस्ति, वही आ गया आपका दोबारा, ये है आपका कहाँ गया, हाँ, सिसाधैषया, सिसाधैषा विरह विशिष्ट सिद्ध भाव पक्षता, वही पार्ट है। तो सिसाधैषा, इसमें देखो काफी चेंज किया गया, सिसाधैषा विरह सिद्धि पक्षता, ऊपर वाले में फिर थोड़ा सिसाधैषा वत्वा भाव पक्षता, तो पूरा याद रखना, सिसाधैषा से विरह, उस विरह से विशिष्ट सिद्धि का अभाव होना ही पक्षता आपका कहलाएगा। दो लक्षण आपके। यदि विषयकत्वेन ज्ञानस्य अनुमिति विरोधित्वं तत्त्वं, यह आपका हेत्वाभास का लक्षण है, हेत्वाभास सामान्य का, कि जहां पर ज्ञान की अनुमिति का विरोध हो, मतलब अनुमिति जो ज्ञान हो रहा है आपका, उसका प्रतिबंध किया जा रहा है, विरोधत्व किया जा रहा है, उसको बोलते हैं हेत्वाभास। ये भी आपका पहले आया हुआ था लेकिन थोड़ा सा अलग रूप में आया था। बस यही प्रश्न थे जो मुझे आपको मिले सिद्धांत मुक्तावली के। कुछ प्रश्न सिद्धांत मुक्तावली के और भी थे लेकिन वो तर्क संग्रह में ही आपके आ गए थे, तो उसी प्रसंग में मैंने आपको बता दिया था। तो गिना चुना विषय है, आप उसको तैयार रखिए। काफ़ी कुछ मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया है। इस वीडियो को भी अगर आप ध्यानपूर्वक देख लेंगे तो वो आपको पक्का हो जाएगा। फिर भी कोई विषय आपको पूछना ऐसा लगता है कि नहीं समझ में आया, पूछना है, तो आप कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। ओम शम, इसमें इतना ही रखते हैं। अब आपका दर्शन का एक जैन और बौद्ध वाला विषय अवशिष्ट है।